हेलो दोस्तों, मैं विनय सिंह एक बार अपने Tiptop classes में आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों ईवीएस की क्लास आज सेकंड क्लास है आपकी और इसमें सबसे शानदार चैप्टर जो आपका पारिस्थितिकी है, आज हम पारिस्थितिकी चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे और आपके जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीटेट टैट और जितने भी आपका जहां जहां जिस परीक्षा में ईवीएस पूछा जाता है सारा सब कुछ यहीं से पढ़ने वाले हैं दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहीं से होंगे, तो जो भी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन का सबसे खास क्वेश्चन लगता है उसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं कॉपी पेन लेके, और बाकी तो सारा इंपॉर्टेंट है ही है जो मैं आपको पूरे वीडियो में आपको प्रोवाइड करा रहा हूं। तो दोस्तों आपको करना क्या है, एक तरफ से पूरा सेशन देखना है और पूरे सेशन में बने रहना है। और मैं एक और आपके लिए चीज लेके आया हूँ, चैनल के सॉरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा जिस पे लिखा होगा Pdf file. Pdf file से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चन है, एग्जाम से रिलेटेड नई नई जानकारियां हैं, वो सब आपको उस चैनल के उस लिंक के माध्यम से आपको मिल जाएंगे। तो वो दोस्तों टेलीग्राम चैनल है जो हमारे क्लासेस का चैनल है, वहां पे जाके आप उसको जो है ऐड कर लीजिएगा और वहां से सारी पीडीएफ आपको मिलेगी। और जितने भी नए यूजर्स हैं जिन्होंने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों जो है अपने कॉन्टेक्ट में अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए। तो दोस्तों आज का जो नया टॉपिक है वो आपके सामने पारिस्थितिकी। इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो हम एक एक करके क्वेश्चन का डिस्कस करते रहेंगे। सबसे पहले दस प्रतिशत नियम संबंधित है। पहले दोस्तों क्या कह रहा है, दस प्रतिशत नियम संबंधित है। तो ऊर्जा क्या खाद्य के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरी दूसरे पोषी स्तर तक पहुंचने से, कहने का मतलब क्या है, ऊर्जा का खाद्य का ऐसा स्तर जो एक पोषी स्तर से अगर दूसरे पोषी स्तर तक पहुंचने में है तो उसको क्या बोलते हैं, टेन परसेंट, टेन परसेंट रूल्स। ये आपका टेन परसेंट रूल्स आपको जो है यहाँ पे दिखाया जाएगा। फिर करा जीव से जैवमंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम। दोस्तों इसको आपको अच्छे से मतलब सीखना होगा क्योंकि इस टाइप से क्वेश्चन आपको बहुत ज्यादा एग्जाम में टैट और सुपर टेट और सी टेट के एग्जाम में आपको मिलते हैं। तो सबसे पहले का जो क्रम है वो है जनसंख्या, जनसंख्या से आपका बना समुदाय, समुदाय से बना आपका पारिस्थितिकी तंत्र और फिर उसके बाद हो जाएगा भूदृश्य। फिर कह रहा स्वपोषी स्तर पर उत्पादन को कहा जाता है। तो स्वपोषी स्तर के उत्पादन को दोस्तों प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है। क्या कहा जाएगा, प्राथमिक उत्पादकता कहा जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है परपोषी स्तर के उत्पादन के संदर्भ में आता है। तो परपोषी स्तर के संदर्भ में क्या आएगा आपका, ये आपका आएगा द्वितीयक उत्पादकता, द्वितीयक उत्पादकता आएगा दोस्तों। ये आपका क्या आ जाएगा, ये आपका द्वितीयक उत्पादकता आ जाएगा। फिर देखते हैं आगे क्या होता है।
फिर आगे आपका क्वेश्चन है, एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात क्या होता है, घटती है, सदैव घटेगी, सदैव घटेगी, ये आप जो है इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर आगे क्या कह रहा है, कुछ कारणों वश यदि तितलियों की जाति की संख्या में बड़ी गिरावट होती है तो इसके संभावित परिणाम हो सकते हैं, वे हैं कुछ पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। दोस्तों क्या है, कुछ पौधों के परागण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, ठीक है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। इसके कारण बर्रों, मकड़ियों और पक्षियों की कुछ प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, इसके कारण बर्रों, मकड़ियों और पक्षियों की प्रजातियों की समष्टि में गिरावट हो सकती है। फिर आगे आपका क्वेश्चन कह रहा है पारिस्थितिकी पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है, तो कौन से संबंधों का अध्ययन है वो यहाँ पे देखते हैं, जीव और वातावरण के बीच का अध्ययन है। फिर कह रहा है जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें जीव समुदायों तथा उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं। तो दोस्तों पारिस्थितिकी संबंधों का अध्ययन क्या करेंगे, ये आपका पारिस्थितिकी हो जाएगा, पारिस्थितिकी हो जाएगा। फिर कह रहा अर्नेस्ट हैकल ने पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया, अर्नेस्ट हैकल ने पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया, तो इसको बोलते हैं ओकोलॉजी। ओकोलॉजी के नाम से क्या किया था अर्नेस्ट हैकल ने, पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग किया था। फिर आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या है। फिर कह रहा है जीवधारियों के कार्बनिक और अकार्बनिक वातावरण और पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी अथवा पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं, यह बताया। तो यह जो है अर्नेस्ट हैकल ने बताया। बड़ा ही इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। ये आपका किसने बताया, ये अर्नेस्ट हैकल ने बताया। किसने बताया दोस्तों, ये आपका अर्नेस्ट हैकल जी ने इसके बारे में बताया था। उसके आगे फिर क्या कहता है, उसके आगे बोलता है कि पारिस्थितिकी प्रकृति की संरचना एवं प्रक्रिया का अध्ययन है, यह बताया। तो यह यूजिन ओडम ने, यूजिन ओडम ने इसके बारे में बताया था। फिर कहा सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र Ecosystem की संकल्पना प्रस्तावित की गई। तो जो ये संकल्पना प्रस्तावित की गई थी ये 1935 में प्रस्तावित की गई थी और किसके माध्यम से की गई थी, तो एजे टांसले, एजे टांसले के माध्यम से ये जो है प्रस्तावित की गई थी दोस्तों। फिर आगे इसके आगे देखते हैं हम, फिर आगे देख लीजिए आप क्या है। आगे बोलता है कि पारिस्थितिकी तंत्र की विचारधारा को बायोसिनोसिस तथा माइक्रोकास्म कहा। तो ये किसने कहा दोस्तों, ये कार्ल मोबियस तथा फोर्ब्स ने कहा था। ये किसने कहा, कार्ल मोबियस तथा फोर्ब्स ने कहा। फिर कह रहा प्रकृति एक की एक कार्यात्मक इकाई के रूप में जाना जाता है, जानी जाती है। तो पारिस्थितिकी तंत्र को प्रकृति की एक कार्यात्मक इकाई, प्रकृति की क्या है, कार्यात्मक इकाई के रूप में फिर दोस्तों क्या कह रहा है, किसी क्षेत्र के सभी जीवधारी तथा वातावरण में उपस्थित अजैव घटक संयुक्त रूप से निर्माण करते हैं। तो संयुक्त रूप से निर्माण किसका करेंगे? पारितंत्र का निर्माण करेंगे। फिर कह रहा है कृत्रिम पारितंत्र है, कृत्रिम पारितंत्र की बात कर रहा है तो खेत जो होगा वो आपका क्या होगा? कृत्रिम पारितंत्र होगा। कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है तो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र की यहाँ पे बात करेगा तो ये धान का खेत जो होगा वो कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। फिर कह रहा है घास स्थल, वन तथा मरुस्थल स्थल उदाहरण है, तो ये क्या होंगे? स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के जो आपके एग्जाम्पल होंगे। फिर कह रहा है झील नदियां तथा समुद्र आते हैं, झील नदियां तथा समुद्र आते हैं तो ये जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में आएंगे। कहाँ आएंगे दोस्तों? ये आपके जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में आएंगे। फिर कह रहा है किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है कहलाती है, कहलाती है यहाँ पे तो क्या कहलाएगी? वहन क्षमता, वहन क्षमता कहलाएगी। फिर कह रहा है बिना पर्यावरण की रुकावट के प्रजनन की क्षमता कहलाती है, तो एक बायोटिक पोटेंशियल कहलाएगी, जैविक विभव जिसको बोलते हैं। फिर कह रहा है एक पद जो केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है, उसे क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं पारिस्थितिक कर्मता। उसको क्या बोलेंगे? पारिस्थितिक कर्मता। फिर आगे दोस्तों कह रहा है, आगे कह रहा है पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्रफल फैला हुआ पारिस्थितिकी तंत्र है। पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ पारिस्थितिकी तंत्र है तो सामुद्रिक है ये। फिर कह रहा है पृथ्वी पर विद्यमान जलमंडल में समुद्री जल होता है तो कितना होगा? 97% लगभग जो आपका पृथ्वी पर विद्यमान जलमंडल है। फिर कह रहा है समुद्र जल में सर्वाधिक व्याप्त लवण है तो सोडियम क्लोराइड। समुद्र जल में जल में कौन सा व्याप्त लवण है? वो होगा आपका सोडियम क्लोराइड। फिर कह रहा है पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद करता है तो क्या मदद करेगा? वनारोपण, वर्षा, जल प्रबंधन और जैव भंडार, ये आपके क्या है? पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में मदद करते हैं। फिर आगे दोस्तों क्या कह रहा है? फिर आगे कह रहा है कि वन्य जीव संरक्षण एवं पर्यावरण में व्याप्त प्रदूषण का निवारण मददगार है। तो पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने में, क्या दोस्तों बनाए रखने में? पर्यावरणीय संतुलन बनाए रखने में। फिर कह रहा है भारत में पारिस्थितिकी असंतुलन का एक प्रमुख कारण है तो वनोन्मूलन आपका इसका प्रमुख कारण हो जाएगा। फिर कह रहा है वह कार्य जिससे पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है, तो जो बिगड़ेगा वो क्या होगा? वृक्ष काटना, वृक्ष काटना।
वृक्ष काटना जो है, वृक्ष काटने के द्वारा पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है। इसके आगे फिर देखिए क्या कह रहा है, पारिस्थितिकी तंत्र Ecosystem में उच्चतम पोषण स्तर का स्थान प्राप्त है। तो उच्चतम जो पोषण स्तर का स्थान प्राप्त है वो ओमनीवोरस सर्वाहारी को प्राप्त है। फिर कह रहा है पारिस्थितिकी तंत्र का एक जीवीय संगठन नहीं है, तो जीवीय संगठन कौन नहीं है? वायु नहीं है। फिर कह रहा है पारिस्थितिकीय निकाय में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है, तो ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा हो जाएगा। ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या होगा? सौर ऊर्जा होगा। पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में जिस प्रकार के जीव अपघटक जीव कहलाते हैं, कवक और जीवाणु, ये क्या है आपके जीव अपघटक हैं। फिर कह रहा है अपघटक वे जीव होते हैं जो अपक्षय या सड़न की प्रक्रिया को तेज करते हैं जिससे पुनः चक्रीकरण हो सके। तो ये क्या होगा? पोषक तत्वों के, पोषक तत्वों के जिनके क्या होगा? पुनः चक्रीकरण हो सके। फिर कह रहा है निर्जीव नार निर्जीव कार्बनिक तत्वों को अकार्बनिक यौगिकों में तोड़ते हैं अपघटक के द्वारा। कैसे तोड़ेंगे? तो अपघटक के द्वारा इनको जो है तोड़ते हैं। फिर कह रहा है प्राथमिक उपभोक्ता है, प्राथमिक उपभोक्ता है तो चींटी तथा हिरण क्या हो जाएंगे आपके? प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएंगे। फिर कह रहा है किसी खाद्य श्रृंखला में मुख्यतः प्राथमिक उपभोक्ता को की श्रेणी में आते हैं, तो कौन सा श्रेणी में आएगा? शाकाहारी प्राणी। शाकाहारी प्राणी आपकी खाद्य श्रृंखला में की श्रेणी में आएंगे। फिर कह रहा है अपघटक तथा प्राथमिक उपभोक्ता दोनों की श्रेणी में आते हैं, तो चींटी आपकी क्या है? अपघटक तथा प्राथमिक उपभोक्ता, ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। दोनों की श्रेणी में कौन आता है? चींटी एक ऐसा जो है प्राणी है जो अपघटक और प्राथमिक उपभोक्ता दोनों के बीच में आएगा। फिर कह रहा वे जीवधारी जो अपना भोजन प्राथमिक उत्पादकों से प्राप्त करते हैं कहलाते हैं, तो प्राथमिक उपभोक्ता कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? प्राथमिक उपभोक्ता कहलाएंगे। फिर यहाँ पे क्या है, खाद्य श्रृंखला फूड चेन में मानव है, तो जो मानव है वो क्या होगा? ये होगा आपका प्राथमिक तथा द्वितीयक उपभोक्ता। ये क्या होगा आपका? प्राथमिक तथा द्वितीयक उपभोक्ता। फिर कह रहा है साग सब्जियों का सेवन करने पर मनुष्य प्राथमिक उपभोक्ता, जबकि मांस मच्छी होने पर श्रेणी में आएगा। तो मांस मच्छी होने पे किस कौन सी श्रेणी में आएगा? द्वितीयक उपभोक्ता की श्रेणी में आएगा। फिर कह रहा है समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं, तो फाइटोप्लैंक्टन जो है ये आपके क्या होंगे? मुख्य उत्पादक होंगे। फिर कह रहा पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक अप जैविक घटकों में उत्पादक घटक है, तो हरे पौधे क्या है? ये आपके उत्पादक अपघटक हैं।
उसके बाद फिर कह रहा है कि हरे पौधे सूर्य के प्रकाश का उपयोग करके अपना आहार स्वयं निर्मित करते हैं, तो किसके सहायता से? प्रकाश संश्लेषण की सहायता से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये जो है आपका प्रकाश संश्लेषण की विधि के सहायता से क्लोरोफिल की उपस्थिति में जो है अपना भोजन बनाते हैं। सूर्य के प्रकाश की सहायता में क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं। फिर कह रहा प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं, तो जो आएंगे वो आपके आएंगे हरित पादप। फिर कह रहा पौधे के हरे रंग के लवक की सहायता से करते हैं प्रकाश संश्लेषण, मैंने अभी बताया आपको क्लोरोफिल की जो है सहायता से बनाते हैं। फिर कह रहा जीवित घटकों में शामिल होने के कारण पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित हैं, तो हरे पौधे जो है हरे पौधे इससे संबंधित हैं। अब यहाँ पे देखिए ये कह रहा है आपका घास स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के खाद्य श्रृंखला में विभिन्न घटकों का सही क्रम, तो घास जो है ये क्या हो जाएगा आपका उत्पादक हो जाएगा, शाकाहारी में आएगा ये आपका क्या हो जाएगा उत्पादक हो जाएगा। घास को खाएगा टिड्डा, तो ये क्या हो जाएगा प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएगा। और टिड्डे किस टिड्डा का जो है कौन खाएगा, मेढक खाएगा, और मेढक हो जाएगा द्वितीयक उपभोक्ता। और मेढक को खाता है सांप, जो आपका हो जाता है तृतीयक उपभोक्ता। ये पूरी खाद्य श्रृंखला है, इसको आपको अपने माइंड में बिठा लेना है, चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका पूरा खाद्य श्रृंखला। फिर कह रहा है ऐसे जो है पदार्थ जिनके ऑक्सीकरण के पश्चात जीवधारियों को ऊर्जा प्राप्त होती है कहे जाते हैं, तो खाद्य फूड कहे जाते हैं। फिर कह रहा जीवों द्वारा ऊर्जा का प्रवाह होता है, तो जीवों द्वारा ऊर्जा का प्रवाह जो होगा वो एक दिशीय होगा, एक दिशीय होगा। फिर कह रहा आहार श्रृंखला का निर्माण करते हैं घास, बकरी तथा मानव में। फिर कह रहा जीवभार का पिरामिड जिस पारिस्थितिक तंत्र में उलट जाता है वह है, तो वह क्या है आपका तालाब है। उसके आगे फिर हम बात करते हैं पारिस्थितिकीय तंत्र के विभिन्न स्तरों के प्रति इकाई क्षेत्र में उपस्थित जीव भार के रेखाचित्रीय निरूपण को कहते हैं, तो जीव भार के रेखाचित्रीय को क्या कहेंगे, जीव भार का पिरामिड कहेंगे। फिर कह रहा स्थलीय पारिस्थितिकीय तंत्र में जीव भार का पिरामिड होता है, तो जीव भार का जो पिरामिड होगा वो सीधा होगा। फिर कह रहा पारिस्थितिकी तंत्र में डीडीटी का समावेशन होने के बाद किस एक जीव में उसका संभवतः अधिकतम सांद्रण प्रदर्शित होगा, तो वो है आपका सर्प। सांप में जो है इसका जो प्रभाव होगा वो सीधा होगा। फिर आगे कह रहा है जब कुछ प्रदूषक आहार श्रृंखला के साथ सांद्रता में बढ़ते जाते हैं और ऊतकों में जमा हो जाते हैं तो इस घटना को कहते हैं, तो इस घटना को क्या कहेंगे, जैविक आवर्धन कहेंगे।
फिर कह रहा है डीडीटी जैसे प्रदूषक होते हैं, तो डीडीटी के जैसे प्रदूषक जो है जैव अनिमिनीकरणीय होते हैं। फिर कह रहा है पारिस्थितिकी मित्र नहीं है, तो पारिस्थितिकी मित्र आपके यूकेलिप्टस के पौधे को पर्यावरण का मित्र नहीं कहा गया है, इसे पर्यावरण का शत्रु के रूप में कहा गया है, क्योंकि ये जो है भूमि को क्या कर देता है, ऊसर कर देता है। फिर कह रहा है वृक्ष जो पर्यावरणीय संकट माना जाता है, तो वो कौन सा है, यूकेलिप्टस है। फिर लैंटिक आवास का उदाहरण है, तो लैंटिक आवास का उदाहरण क्या है आपका, तालाब एवं दलदल। फिर कह रहा है स्थिर जल के आवास लैंटिक आवास के अंतर्गत आते हैं, इनके उदाहरण है आर्द्रभूमि, तालाब, झील, जलाशय। फिर कह रहा है बहते जल के आवास लोटिक आवास कहे जाते हैं, जैसे नदी। फिर कह रहा है दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र कहलाता है, तो क्या कहलाएगा, इकोटीन। इकोटीन जो है संक्रांति क्षेत्र कहलाता है। फिर कह रहा है सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है, तो महासागर। सबसे स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है तो ये समुद्री। ये सब आपके इतने क्वेश्चन लगभग आपको मेरे हिसाब से क्लियर हो रहे होंगे दोस्तों। फिर कह रहा पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को कहते हैं, तो तत्वों के चक्रण को क्या कहेंगे, जैव भू रासायनिक चक्र कहेंगे। क्या कहेंगे, जैव भू रासायनिक चक्र कहेंगे। फिर कह रहा जल चक्र को ओडम ने सम्मिलित किया, तो जल चक्र को ओडम ने गैसीय चक्र में सम्मिलित किया था। उसके बाद है पारिस्थितिकीय संतुलन से संबंध नहीं है, तो औद्योगिक प्रबंधन का संबंध जो है पारिस्थितिकीय तंत्र से संबंध नहीं है। फिर कह रहा है पारिस्थितिकीय स्थायी मितव्ययिता है, जिस आंदोलन का नारा क्या है, ये इसको बोलते हैं चिपको आंदोलन। चिपको आंदोलन में ये आपका आता है। उसके बाद है नर्मदा नदी के ऊपर बनाई जा रही बहुउद्देशीय बांध परियोजना को रोकने के लिए चलाया गया आंदोलन है, तो ये नर्मदा बचाओ नर्मदा बचाओ आंदोलन दोस्तों चलाया गया था। और अगर आपने अभी भी इस वीडियो को, आज का सेशन यहीं पे ख़त्म करेंगे, अगर अभी भी आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उम्मीद है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और अपने मित्रों में ज़रूर शेयर करेंगे। बाकी सारा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप पीडीएफ ले लीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।